तो उनके पास कोई मुद्दा नहीं है, इसीलिए शराब और पैसे के बल पर चुनाव जीतना चाहते हैं और सबको पता है कौन कैंडिडेट हो सकता है। अरे हाँ, इलेक्शन लड़ने का प्लान अभी बना है, लेकिन समाज सेवा का प्लान तो बचपन में बन गया था, तभी से कर रहे हैं। एक वोट का कितना लीजिएगा, घर में कई गो वोट है, चार गो वोट है, चार वोट का कितना लीजिएगा। तो ये तो आलम है। और अगर ये सर्वे नहीं हुआ और ऐसा रिपोर्ट नहीं आया तो मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा। मेरा समर्थन तो हमेशा यहाँ की जनता को है, कोई कैंडिडेट दिख ही नहीं रहा है जिसको हम अपना समर्थन दे देंगे।
नमस्कार, स्वागत है आपका The Bihar Bulletin में। देवाधिदेव महादेव की नगरी सिंहेश्वर में और इस वक्त हमारे हाथ में एक हैंडबिल है। नगर पंचायत सिंहेश्वर की मुख्य पार्षद की सुयोग्य नेक कर्मठ एवं शिक्षित महिला उम्मीदवार मनीषा देवी के चुनाव चिन्ह प्रेशर कुकर छाप क्रम संख्या छः पर नीला बटन दबाकर विजयी बनावे लिखा हुआ है। और साथ में निवेदक में है राजेश कुमार राजू, निदेशक हैं आर आर ग्रीनफील्ड स्कूल मधेपुरा के। हमारे साथ में राजेश कुमार राजू जी हैं, इनसे हम बात करते हैं। सर, चुनाव टल गया था और फिर से जो एक डेट आया, लगातार आप लोग क्षेत्र में जा रहे हैं, क्या लग रहा है, क्या माहौल है क्षेत्र का?
क्षेत्र का माहौल बहुत अच्छा है और लास्ट टाइम जो चुनाव एकदम पूरे पिक पर आ गया था और अचानक से हाईकोर्ट के आदेश पे वो कैंसिल हुआ, स्थगित हुआ था। और पुनः जब चुनाव का समय आया है तो बहुत चारों ओर आप देखेंगे कि पोस्टर लगा हुआ है, कैंडिडेट्स अप्रोच कर रहे हैं वोटर्स को, तो बड़ा एक अच्छा माहौल बन गया है चुनाव का।
चर्चाएँ सिंहेश्वर के बारे में आम हो गई है कि रिसेंटली यहाँ पे दो तीन, दो से तीन दिन पहले एक ट्रक उत्पाद विभाग के द्वारा जब्त किया गया था, जिसमें भारी मात्रा में शराब था। लोगों के बीच अफवाह या चर्चा उठी कि ये शराब कहीं ना कहीं इस चुनाव को ही लेकर आया था। क्या लगता है इसमें, क्या किसके, किसकी साजिश है और क्या हुआ है ये पूरा मामला?
देखिए, जैसे कि आप जान रहे हैं कि अभी लगभग बिहार में जहरीली शराब पीने से लगभग 40 के आसपास लोगों की डेथ हुई है। और जो शराब की खेप पकड़ी गई है, जैसा कि उत्पाद विभाग ने भी कहा था प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि वो शराब जो है वो सिंहेश्वर के लिए आई थी, और क्योंकि सिंहेश्वर में चुनाव होना है 28 दिसंबर को, तो इतना बड़ा खेप जो आया है, जो पकड़ी गई है पुलिस की तत्परता से और एक्साइज की तत्परता से पकड़ा गया है, तो ये इतना बड़ा खेप सिंहेश्वर में चुनाव के लिए लाया गया था। और कौन कैंडिडेट मंगवा सकते हैं इस शराब को इस तरीके से यूज करने के लिए, ये आम बात है। तो ये बहुत दुखद बात है कि एक तरफ लोगों की जानें जा रही हैं, अरे चुनाव जीतने के लिए इस तरह की क्या व्यवस्था है कि हमको शराब का यूज करना पड़ रहा है।
मतलब आप भी सहमत हैं कि ये जो शराब आया था तो इसी चुनाव के लिए ही आया था?
बिल्कुल मैं सहमत हूँ कि चुनाव के लिए ही वो शराब आया था। आम रूप से इतना रोज एक्साइज की टीम लोगों सौ सौ लोगों को पकड़ कर ले जा रही है और उसके बावजूद भी आप देखेंगे कि शराब सारी चीज़ें मिल रही हैं, तो वो कम्प्लीटली सिंहेश्वर के लिए वो शराब आया था, इलेक्शन के पर्पज़ से आया था।
लोगों के बीच चर्चा है कि कोई प्रत्याशी ही मंगवाए थे, आप लोगों को क्या लग रहा है कौन से प्रत्याशी हैं सिंहेश्वर में जो इस तरह का काम कर रहे हैं?
देखिए, जिनका कोई आधार नहीं है, चुनाव लड़ने के लिए एक जन आधार की ज़रूरत होती है।
कि आप किस मुद्दे पे, किस विचार पे चुनाव लड़ रहे हैं। यहाँ पे कोई मुद्दा नहीं है। हाँ, मेरे पास पैसा है, हम चुनाव लड़ रहे हैं, हमारे पास धन है, हम चुनाव लड़ रहे हैं, हमारे पास धन बल है, हम चुनाव लड़ रहे हैं। इस मुद्दे पे तो आप जो आम जनों के बीच जाएंगे तो क्या मुद्दा लेकर जाएंगे? पैसे की चर्चा होगी, आपके शराब की चर्चा होगी, आपके मीट मछली की चर्चा होगी। तो उनके पास कोई मुद्दा नहीं है, इसीलिए शराब और पैसे के बल पर चुनाव जीतना चाहते हैं और सबको पता है कौन कैंडिडेट हो सकता है। तो ये बहुत दुखद है। मैं उनसे भी हाथ जोड़ के अपील करूंगा कि आप ऐसा ना करें, आप लोगों के बीच में जाएं और जनता जिनको समर्थन देगी वो चुनाव जीतेगा। इसमें पैसा और शराब पिलाकर किसी के ज़िंदगी को आप ख़राब करने जा रहे हैं, किसी की जान चली जाएगी। मैं तो सरकार से भी कहूँगा कि बड़ी सख्ती से सिंहेश्वर में शराब के सघन अभियान को और तेज करें और जो लोग इसमें संलिप्त हैं उनके ऊपर कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो। और ये बहुत दुखद है, चुनाव लोकतंत्र का सबसे मजबूत चीज़ होता है और उसमें शराब का प्रयोग होना ये तो बहुत दुखद है।
क्या लग रहा है, मुद्दा नहीं है कुछ ये जो है धन बल का या फिर इस तरह के जो इस बातें सामने आ रही है उसी के दम पे लोग चुनाव लड़ रहे हैं, कोई मुद्दा नहीं रह गया है।
देखिए, सबसे बड़ी बात क्या है कि आप चुनाव लड़ेंगे, आप आज तक लोगों के बीच में रहे नहीं, कभी लोगों से बात की नहीं, कभी लोगों के तकलीफ़ को जाना नहीं, कभी आपको पता नहीं कि उस बेचारे के यहाँ क्या दिक्कत है, क्या तकलीफ़ है, और आप अचानक से चुनाव मैदान में आए हैं। हम लोग शुरुआत से, ये मेरा पहला चुनाव है, इनफैक्ट मेरी पत्नी लड़ रही है चुनाव, ये मेरा पहला चुनाव है। और इस चुनाव से पहले लगभग दसों पंद्रह वर्ष से जब से मैं नौकरी कर रहा हूँ, मैं जॉब में था, मैं लगातार समाज सेवा से जुड़ा हुआ व्यक्ति हूँ। किसी की बेटी की शादी हो, कोई पर्व त्यौहार हो, कहीं पे साफ सफाई का कार्यक्रम हो, कोई पूजा पंडाल का काम हो, किसी के मरनी का हो, कोई गरीब आदमी के यहाँ किसी भी तरह की ज़रूरत होती है, कंबल बांटने का काम हो, हम लोग लगातार जुड़ करके काम करते रहे हैं, लोगों के बीच में जा रहे हैं। हाँ, इलेक्शन लड़ने का प्लान अभी बना है, लेकिन समाज सेवा का प्लान तो बचपन में बन गया था, तभी से कर रहे हैं। स्कूल चला रहे हैं तो समाज सेवा कर रहे हैं, कई सारे गरीब बच्चों को पढ़ा रहे हैं। तो उनके पास कोई मुद्दा नहीं है और वो मुद्दा नहीं रहने के कारण वो लोकतंत्र के सबसे मजबूत स्तंभ जिसको चुनाव कहते हैं उसको खोखला करने के लिए धन और बल का प्रयोग वो कर रहे हैं। ये बहुत दुखद है, उनके पास कोई एजेंडा नहीं। वो जाते हैं तो हम लोग जाते हैं तो कहते हैं कि चाचा चाची भैया भाभी अगर चुनाव जीतेंगे तो हम आपका काम कर देंगे, किसी को कमीशन देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपका घर घर तक हम योजना सरकार का पहुंचाएंगे, हम ये कहते हैं। और वो जाते हैं कहते हैं एक वोट का कितना लीजिएगा, घर में कई गो वोट है, चार गो वोट है, चार वोट का कितना लीजिएगा। तो ये तो आलम है कि लोग मुद्दे की बात ही नहीं कर रहे हैं, लोग बात कर रहे हैं पैसे की, लोग बात कर रहे हैं शराब की। तो ये दुखद है, उनके पास कोई मुद्दा नहीं है। पहले चुनाव में आने से पहले उनको मुद्दा बनाना चाहिए था, पहले एक आध साल लोगों के बीच में बिताना चाहिए था। उनको खुद पता नहीं है, उनके चार पीछे आज चार पांच ऐसे लोग हैं जो उनको सपोर्ट कर रहे हैं और उनको विश्वास दिला रहे हैं कि हम इतना वोट दिला देंगे, इतना वोट दिला देंगे, और उनके पैसे का दुरुपयोग हो रहा है, गलत सलत तरीके से लोगों को अप्रोच किया जा रहा है, कोई कंबल बांट रहा है, कोई साड़ी बांट रहा है, अलग अलग तरीके से लोग प्रयास कर रहे हैं।
तो क्या लग रहा है कि बिना मुद्दे मुद्दे के अगर चुनाव वो लोग लड़ रहे हैं तो इस इस पूरे चुनावी समर में राजेश कुमार राजू अपने आप को कहाँ पा रहे हैं?
देखिए, आप, मैं एक बात कहता हूँ कि आप आप एक आम सर्वे कर लीजिए, आम घर घर लोगों तक चले जाइए और पूछिए कि सबसे अच्छा कैंडिडेट आपको कौन लगता है, तो उसमें पहला नाम राजेश कुमार राजू का आएगा। और अगर ये सर्वे नहीं हुआ और ऐसा रिपोर्ट नहीं आया तो मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा,
क्यों, मतलब किस कॉन्फिडेंस के बात के साथ इस बात को आप कह रहे हैं?
क्योंकि ये आम जन बोल रहे हैं, ऐसा आम जन बोल रहे हैं कि इससे बेहतर कैंडिडेट नहीं है। ऐसा नहीं कि मेरे पास बहुत पैसा है, हम लोगों को पैसा दे रहे हैं, लोगों को लग रहा है कि ये जुड़ा हुआ व्यक्ति है, समाज के लिए हमेशा खड़ा रहा है, शिक्षा से जुड़ा हुआ है, शिक्षित कैंडिडेट है, ये लोगों के लिए काम करेगा। इसके लिए लोग हमेशा प्यार करते रहे, हमेशा मेरे हर एक चीज़ को सपोर्ट किए हैं। मैंने जब भी लाइफ में कोई काम किया है, आम जनता मेरे लिए आगे बढ़ चढ़ कर आती है। और अभी भी मेरे साथ जो समर्थक हैं वो अपने घर से पैसा लगाकर खाना खाते हैं, वो अपना पैसा से सब कुछ करते हैं। और बाकी कैंडिडेट्स को मैं देखता हूँ तो देखता हूँ कि वो पाँच सौ रुपया दे करके, पैसा दे के, शराब दे करके लोगों को ला रहे हैं। तो यही डिफरेंस है। आपके पास मुद्दा नहीं है, पहले मुद्दा बनाइए कि चुनाव क्यों लड़ रहे हैं, और नहीं तो आइए डिबेट करिए हमसे, डिबेट करिए कि भाई आप किस मुद्दे पे चुनाव लड़ रहे हैं, आपका मुद्दा क्या है, आप लोगों को कैसे अप्रोच कर रहे हैं। एक भी सभा की हो आपने, एक बार भी लोगों को कहा हो आपने? नहीं, आप नहीं कहेंगे। क्या कहेंगे भाई, तो क्या ठीक है पैसा लो वोट दो।
बीच में एक अफवाह और भी उड़ा था कि अब राजेश कुमार राजू जो चुनावी मैदान है उससे पीछे हट गए हैं, पीछे चले गए या किसी को सपोर्ट कर दिए हैं, क्या सच्चाई है इन बात की?
देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो व्यक्ति हमेशा अपने दम पे लोगों के समर्थन से हमेशा सच्चाई के लिए, ज़रूरतमंद लोगों के लिए लड़ता रहा है, वो आदमी हर उस आदमी को सपोर्ट करेगा जो गरीबों के लिए, ज़रूरतमंद लोगों के लिए लड़ेगा। हम, मेरा समर्थन तो हमेशा यहाँ की जनता को है, कोई कैंडिडेट दिख ही नहीं रहा है जिसको हम अपना समर्थन दे देंगे, और ना उस कैंडिडेट को इतनी हिम्मत है कि वो आके कहेंगे कि भाई आप अपना समर्थन हमको दे दीजिए, क्योंकि उनको पता है कि इससे मजबूत कोई कैंडिडेट ही नहीं है। तो ये लोग जो कैंडिडेट डर गए थे, जो घबरा गए थे कि राजेश कुमार राजू बिना पैसा खर्च किए चुनाव जीत रहे हैं, उन्होंने क्या किया कि जगह जगह पर ये बात फैला दी कि राजेश कुमार राजू जी चुनाव में नहीं है, चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, उन्होंने मुझे सपोर्ट कर दिया, वो करे मुझे सपोर्ट कर दिया। तो ये भ्रम फैलाने का एक प्रयास किया गया, आमजनों को पता चल गया मेरी प्रचार की गाड़ी घूम रही है, मेरा कैंपेन लोगों के पास जा रहा है, हम एक एक घर तक लोगों के पास पहुंच रहे हैं। लोगों ने कहा कि देखिए कैंडिडेट्स ने तो झूठ मूठ बोल दिया, हम लोग उदास हो गए थे कि आप चुनाव नहीं लड़ रहे। तो ये एक उनका, उनको घबरा गए, इनफैक्ट वो घबरा गए कि राजेश कुमार राजू बिना पैसा, जहां लोग करोड़ रुपया खर्च किए हैं और राजेश कुमार राजू जीरो पे हैं और उनके जीरो इन्वेस्टमेंट के बाद वो चुनाव जीत रहे हैं, ये कैसे हजम हो जाएगा। तो इसलिए एक झूठा अफवाह फैलाया गया। मैं आम जनों से भी आग्रह करूंगा कि आपका बेटा, आपका दोस्त, आपका साथी इस चुनाव मैदान में बड़ा जोर शोर से है और चुनाव हम लोग, हम नहीं आप लोग जीत रहे हैं और एकदम एक एकत्रित होकर के मजबूती के साथ आप प्रेशर कुकर छाप पर वोट दें और मनीषा देवी जी को, जिनका चुनाव चिन्ह प्रेशर कुकर छाप है, क्रम संख्या छः पर है, भारी मतों से उनको विजय बनाएं। ये विजय मनीषा देवी जी की नहीं विजय होगी, ये विजय होगी सिंहेश्वर नगर पंचायत के आम जनता की।
चलिए, तो हमारे साथ राजेश कुमार राजू जी थे और पति हैं जो मनीषा देवी हैं, मुख्य पार्षद पद के उम्मीदवार हैं सिंहेश्वर नगर पंचायत से। खुल के इन्होंने अपना पक्ष रखा और कहा कि चुनाव मैदान से हम पीछे नहीं हटे, बल्कि और सामने आकर क्षेत्र में लगातार घूम रहे हैं और जनता का अपार समर्थन हमें मिल भी रहा है। खबरें आप तक पहुंचाते रहेंगे। हमारे इस खबर को फेसबुक पेज पर देख रहे हो, पेज को लाइक कर लें, यूट्यूब पर देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।